हलो स्टुडेंट्स मास्टर ने माथमाटिक्स आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं आज की वीडियो में मैंने एक कोशन को उठाया हुआ है और इसको मैं सॉल्फ करूंगा यह जो पार्ट है इसको मैं प्रूफ करके लाऊंगा कि इसके एक्वल है और आपने अगर पीछल सारे लॉज आपके इसमें यूज हो जाएंगे ठीक है तो चलिए ज्यादा देर ना करते हुए इस को हम लोग स्टार्ट करते हैं ठीक तो आप जानते होगे अब देखो इस चीज को यहां पर प्रूफ करना है तो को प्रूविंग में क्या होता है कि बहुत इजी यह होता ह इतले हैं कि आप किसी बड़ी चीज को लो और चोटे के बराबर प्रूफ कर दो आप उस चोटे चीज को ले रहा हूं और इसके प्रूफ करा दो अब अब ध्यान से देखो आपने क्या पढ़ रखा था आपने पिछली अगर हमारी वीडियो देखी हैं तो मैंने एक यह चीज आपको पढ़ाई थी कि as p implies q इसका मतलब क्या होता था negation p और q ठीक है यह चीज होती थी तो इसका मतलब यही चीज मैं यहाँ पर यूज करूंगा अब यह चीज कैसे यूज हो रही है आप ध्यांसे देखो इस चीज को ठीक है यहाँ पर देखो कि यह मैं as a p यूज कर रहा हूं टोटल यह चीज पी इंप्लाइस यह पूरा का पूरा पार्ट q की तरह यूज कर रहा हूं ठीक है जब भी आप फॉर्मला आप यूज कर रहे हो क्योंकि और q का यहां पे इस्तमाल हो चुका है इसलिए आप यहां पे कोई और स्टेटमेंट का नाम आप दे सकते हो नहीं तो लगेगा कि यह क्या चीज नहीं आ गई ठीक है तो आप यहां पर जैसे कि कुछ भी आप ले सकते हो आर ठीक यहां पर आप S ले सकते हो तो यहां पर भी आर हो जाएगा और यहां पर भी S हो जाएगा ठीक है बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रही होगी समझने में तो ऐसा चीज होती है जैसे होता नहीं कि अगर आपको एप्लस बी का होल स्क्वाइर आपको कुछ दिखाना था या कुछ ऐसे प्रूफ करना था तो आप ब्रेकेट में फॉर्मला पताते थे एकस और य की फॉर्म में और एकस वाई में कुछ दिया हो सॉल्फ करना हो तो अगर आपको फॉर्मुला वही लगाना होता था तो आप एबी कर दे थे कि कंफ्यूजन ना हो कि यार एकस और वाई चीज हमने लिए है और इसका फॉर्मुला भी कैसे बन गया ठीक है आप समझ कर देंगे अब द्याद से देखो cinco किसका है कि निगेशं ऑफ में सोफ अब तो यहां तक कोई क्लियर इस समय अलिग दिया फिर मैं और लगा हुण गा उसके बाद मैं क्या कर देखो रचेमाइब पूरा का पूरा ऐसा है तो यह पूरा मैंने हां पर लिखक तिक है कोई यह आप लोगों को ठीक है अब यहाँ पर देखो Negation किसी चीज चीज का मैंने क्या बताया था Compliment law क्या कहता था Compliment law यह कहता था कि अगर मैं कोई ले लूँ ठीक है Statement ठीक उसका Compliment ले लूँ और फिर से Compliment कर दों तो वह औरिजनल हमारे पास आजाता था है तो इसी चीज़ का मैं यहां पर यूज करने वालना हूँ यहां पर देखो यह ओर और यह और है और यह पी है और पी है हम कुछ यहां पर यूज कर सकते हैं क्योंकि यहां पर तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या यूज करें तो एक तरीके से हम यहां पर एसोसियेटिव लॉग का इस्तमाल कर सकते हैं अगर यूज मैं यहां पर करूं कि हो जाएगा आपका पी एंड क्यू और निगेशन पी और निगेशन पी ठीक ब्रेकेट क्लोज रहा और यह हो जाएगा और क्यों हो जाएगा ठीक यहां तक कि यहां मैंने क्या यूज किया है ऐसो शीय टिव लओ ठीक आप यहां पर साइड में यह लौ लिखके बता सकते हो कि वो चीज क्या है यहां पर लिख सकते हो ठीक है तो अब यह चीज हो गई अब यहां पर ध्यान से देखो यह क्या लिखा हुए निगेशन पी और निगेश यह हमारा क्या हो जाएगा आइड़ेंपुटेंट लॉओ से निगेशन ओफ पी और यह रह जाएगा दिस ठीक आइड़ेंपुटेंट लॉओ यहां पे आप साइड में लिख सकते हो कि वह इड़ेंपुटेंट लॉओ का यूज हुआ है जिसमें पी और पी आता था और पी पी आता था इसी गाई उसके आप यहां तक कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी अब आगे बढ़ते हैं अब देखते हैं कि और क्या के चीजें यहां पर हो जाएंगी अब यहां पर एस्वेट यहां पर धियांसे हम देखो इसको पूरा एक मालू और यह और लगा हुआ यह दूसरा टर्म मालो और यह तीसरा सब और के साथ हैं अब तो लगा सकते होना अब इसको एक इससे चानलो गए तो आप और बी और और दूसरा हमारे पास निगेशन पी है इसका करादू में उसके बाद सी का कराऊंगा जो कि हमारे यहां पर एज़क क्यू काम कर रहा है तो मैंने क्या लगाए यहां पर एसोसीएटिव लॉग लगाया एसोसीएटिव लॉग लग गया ठीक है यहां पता सब कुछ आपको दिखने लगेगा अब देख पार होगे कि हाँप कुछ नहीं हो पा रहा है डिस्टिबूटिव का भी सोचा जा सकता था पर डिस्टिबूटिव का अभी इसलिए मैंने नहीं सोचा क्योंकि डिस्टिबू कुछ नहीं कर सकते ये ब्रेकर को पहले शौल्फ करना पडेगा अब यहां पे ध्जयां से देखो यहां पर और लगा पूद लगा हो क्या करें यहांपर डिस्टिबूटिव दिख रहा है मुझे ठीक अगर छुपा लिओ आप को दिस्टिबूटिव क्यूट लॉगा सकत ठीक यह ब्रेकेट क्लोज हो जाएगा और यह हमारा क्यों यहाँ पर मैंने क्या इस्तमाल किया है डिस्ट्रिब्यूटिफ लॉट ठीक है आगर आप इस साइड में लिखते रहोगे तो बहुत अच्छा इंपक्ट पड़ेगा जो एक्जामनर आपको चेक कर रहा होगा बहुत अच्छा इंपक्ट पड़ेगा क्योंकि उसको पता होगा कि हाँ यह बच्चे को पता है कि क्या क्या यूज कर रहा कैसे सिर्फ लॉट मत लिखो आप साइड में लिख सकते हो चीज कैसे होती है तो बहतर होगा और अच्छा दिखेगा ठीक है अब यहां पर दिस्ट्रिब्यूटिव लॉट लगा दिया अब यहां पर ध्यान से देखो कि आप क्या के यूज कर सकते हो आप कॉंप्लिमेंट लॉ सकते हो हमारा कहता था कि पी और निगेशन पी इस इक्वल टू टू और पी एंड निगेशन पी फॉल्स यह हमारा कॉंप्लिमेंट लॉय कहता था अब यहां पर देखो कॉंप्लिमेंट लॉय यहां पर यूज हो रहा है ठीक है कॉंप्लिमेंट लॉग का कौन सा पार्ट यह वाला पहला वाला पाड़ यूज हो रहा है तो यह चीज हमारी टू हो गई एंड क्यू और निगेशन पी और यहां पे यह ब्रैकेट को क्लोज कर देता हूं और यह क्यों हो गया यहां तक आए होप कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी आप लोगों को ठीक है अब यहां पे टी के साथ operation है आपको पता है इसको एक टर्म मालो कुछ अब टी के साथ operation करो इसका तो क्या हो जाएगा अगर किसी भी चीज को टी के साथ आप कराते हो तो आपका क्या एंसर आएगा ठीक है वही पर्टिकुलर इस पर डिपेंड कर जाएगा ठीक है यह operation आपका एंसर आजाएगा क्यू और निगेशन पी ठीक है और यह और क्यू लगा रहेगा यहां मैंने क्या यूज किया है operation of T का इस्तमाल किया है मैंने यहां ठीक है काफी sorted हो चुका है अब देखो क्या commutative law होता है इसमें तो इसकी इसलिए आप negation P और negation Q आप कर सकते हो और यह और Q अल्रेड़ी लिखा हुआ है यहां पर मैंने क्या लगा दिया commutative law लगा दिया ठीक है क्यूं लगा दिया क्यूंकि क्यूं इस तरफ करना है तो काफी अच्छा जग आप देखो यहां पर तब थोड़ी आप distributive लगाते थे जब एक जैसा होता था तो एक जैसा आप distributive नहीं लगा सकते हैं तो आप यहां पर फिर से associative law लगा सकते हो तो यह negation P हो जाएगा और Q और Q आ जाएगा ठीक है और Q और Q क्यूँ ही होता है और यहां पर आपका यह हो गया तो आप ध्यान से देखो यह चीज आपकी प्रूब हो रखी है और आपको यह ही चाहिए था negation P और Q आप यहां पर देखो तो यह क्या है negation P और Q ठीक है तो इसे के साद एक question खतम ह होता है तो आप देखो यहाँ पर कम्यूटेटिव लौ डिस्टिविटिव लौ ऑपरेशन ओफ टी कंप्लिमेंट लौ ठीक है आइडम पूटेंट लौ तो यह सारे लौ लगबग और एक यह भी चीज जो मैंने इस्ट्रा बताई थी आपको कंडिशनल की प्रॉपर्टी और कैसे आप लगा पाऊगे उन चीजों को तो इसी के साथ यह वीडियो लेक्ष्य रही पर खतम होता है आप प्रेक्टिस करते रही है मिलते हैं आप से एक फिर से नई वीडियो में जहिन